What's up my YouTube family, welcome back to my channel. Guys आज के वीडियो में हम बात करेंगे ये जो टेबलेट आप देख रहे हैं और इसके बारे में आज हम बात करेंगे। इसका कंपोजिशन है guys aluminium, magnesium and simethicone. ये एक च्यूएबल टैबलेट है गाइज और आज हम इसके बारे में बात करेंगे। ये है antacid and anti flatulents tablet. इसका कंपोजिशन देखेंगे, यूजेस, बेनिफिट्स, सारा कुछ चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये जो मेडिसिन है ये हमारे उड़ीसा गवर्नमेंट की सप्लाई है, ये सेल के लिए नहीं है, ये आपको बाहर नहीं मिलेगा, सिर्फ उड़ीसा में जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होता है वहाँ पे ही आपको मिलेगा। और इसका कंपोजिशन है गाइस Aluminium हाइड्रोक्साइड जेल इसमें है टू फिफ्टी एम जी का, और इसमें है गाइस Magnesium, Magnesium हाइड्रोक्साइड है इसमें टू फिफ्टी एम जी का, और Simethicone इसमें है फिफ्टी एम जी का। और गाइज ये जैसे कि मैंने आपको बताया एक एंटासिड है, एंटीफ्लैटुलेंट्स टैबलेट्स है। और ये हमको कब लेना चाहिए, कब हमको ये डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो गाइज देखिए, एक एंटासिड है, इसका मतलब है गाइज जब भी एसिडिटी वगैरह की प्रॉब्लम होता है, ज़्यादा एसिडिटी का प्रॉब्लम होता है, उस टाइम पे ये हमको बहुत ही अच्छा मदद करता है। और इसका सिरप भी आता है, जेल लिक्विड भी आता है, वो भी गाइज बहुत ही अच्छा काम करता है। और वो जो सिरप है गाइज वो टैबलेट से भी फास्टर काम करता है और ये भी बहुत ही अच्छा काम करता है। ये च्यूएबल टैबलेट है, यानी कि इसको आपको च्यू करके खाना पड़ेगा, चबा के ही खाना पड़ेगा। जब भी गाइज हमारे स्टमक में ज़्यादा एसिडिटी बन जाता है, हाइपर एसिड हो जाता है, स्टमक अपसेट होता है, हार्ट बर्न होता है, एसिड इंडाइजेशन होता है, उस टाइम पे गाइज ये बहुत ही अच्छा काम करता है, इंस्टेंट रिलीफ देने में मदद करता है और बहुत ही अच्छा काम करता है गाइज। जब भी आप उसको उस टाइम पे लेते हैं बहुत ही अच्छा काम करता है गैस वगैरह की प्रॉब्लम के लिए। और ब्लॉटिंग अगर आपको फील हो रहा है, प्रेशर फील हो रहा है, डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है स्टमक में, बहुत ज़्यादा एसिड बन चुका है, तो उस टाइम पे मदद करता है। और गैस वगैरह के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करता है। और जैसे मैंने आपको बताया था कि इसका लिक्विड भी आता है, वो भी बहुत ही जल्दी काम करता है और ये भी काम करता है, लेकिन जो लिक्विड वो बहुत ही इससे फास्टर काम करेगा। और ये आपको गाइज ये तो हमारा उड़ीसा गवर्नमेंट की सप्लाई है, गवर्नमेंट मेडिसिन है, आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही मिलेगा। लेकिन आपको बाहर में ऐसे ही बहुत सारे बहुत सारे ब्रांड की मिल जाएगा, आपको पता ही है। मेरे को ना ला मेरे को कोई भी नेम लेने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको पता ही है। और गाइज हमेशा ही डॉक्टर की कंसल्टेशन के बाद ही किसी भी मेडिसिन का यूज करें।
और अगर आपको डॉक्टर ने रिकमेंड किया है तो ही इसका यूज करें। मैं ही मैं आपको यही सजेशन दूंगा। और गाइज अगर किसी पेशेंट को अगर डायबिटीज़ है या अदर कुछ सीरियस मेडिकल कंडीशन है तो इसको लेने से पहले डॉक्टर के साथ ज़रूर से कंसल्ट करें। इसमें शुगर हो सकता है, इसलिए डायबिटीज़ पेशेंट के लिए डॉक्टर की कंसल्टेशन लेना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। या कोई अगर प्रेग्नेंट लेडी है, प्रेगनेंसी के टाइम पे प्रेग्नेंट लेडी, वो भी डॉक्टर से पूछे इसको लेने से पहले। या कुछ अदर सीरियस मेडिकल कंडीशन है या आपकी कुछ अदर मेडिकेशन वगैरह चल रहा है, आप और कुछ मेडिसिन ले रहे हैं, दवाइयाँ ले रहे हैं, तो उस टाइम पे भी डॉक्टर से पूछ ले इसको लेने से पहले। या कुछ अदर आपको सीरियस मेडिकल प्रॉब्लम्स है तो इसको ऐसे ही ना ले, हमेशा ही डॉक्टर के साथ कंसल्ट करने के बाद ही मेडिसिन को ले। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा। और अब बात करते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की। गाइज हमेशा ही मेडिसिन का एक लिमिट होता है, कोई भी मेडिसिन हो उसका एक लिमिट होता है, उसका डोजेस का एक लिमिट होता है, उसके लिमिट का अंदर ही उसी मेडिसिन का यूज करें तो ही आपको अच्छा से बेनिफिट मिलेगा। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें। तो मैं आपको बता देता हूँ गाइज, ज़्यादा दिन तक इसको ना ले। अगर आप ले रहे हैं बहुत दिनों से रेगुलरली ले रहे हैं तो डॉक्टर के बिना कंसल्टेशन आप ऐसे ना ले, डॉक्टर से पूछ ले। और गाइज इसका कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि नोजिया, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया या हेडेक। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है इसको लेने के बाद, तो डॉक्टर के साथ ज़रूर कंसल्ट करें। तो ये कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट मैंने आपको इसका बताया। और इससे अगर आपको ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो रहा है और तो आप हम तुरंत ही डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें। और हमेशा ही डोजेस वगैरह जान लीजिए, सही डोज लीजिए, सही क्वांटिटी में लीजिए, तो आपको प्रॉब्लम नहीं हो नहीं होगा। तो गाइज I hope जितने भी चीज़ें बताए आपको पसंद आया होगा इस छोटा सा वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, चैनल पर नया आया हो सब्सक्राइब जरूर करें गाइज, ताकि आगे भी इसी तरह हेल्पफुल वीडियो आपको मिलता रहे। Take care guys, I love you all, stay fit.